कि अलोग्ण दोस्तों अगर आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप भी जानल में करने के उसके चिरूंध करें लुह।imiz इरे विन नो सब्सक्राइब करता है एक पार्ट चो की पेपर में आता ही आता है और ज यह आप यह आशकर सब्सक्राइब सीद्स करते हैं कि आप करते हैं बहुतог करने इस टान तो कि आपकर देख इन्हेंज 疑ना और आपको एक पेर उंगे गता हैं और तो बता हुआ इंग्रिश में उसमें आपको 2-3 एक स्टोरी या पे कुछ दिया रहता है उसमें आपको 2-3 परागाप दिये रहते हैं जानर्ली होता क्या है कि जब हम वो तीन परागाप देखते हैं इंग्रिश के तो हम आज मैं आपको ऐसे टिप्स बता हूं कुछ आप एकनी आसानी से सॉल्व कर लेंगे जिससे कि आप परग्रप से डरना भूल जाएंगे ऑर इंग्रिश में आप अच्छे माद सकते हैं मैं आपको बस थोड़ी से टिप्स दूली अगर जिनको अपने फॉलो कर लिया तो यह मेरी गैरंटी है कि आप अंसीन पैसेज पूरा पूरा सौल करके आएंगे चलिए अब हम आप करते हैं अंसीन पैसेज की हमने बात की इस लोका आपको 8 से 10 कोशन दिये रहते हैं जो कोश्चन इस पैराग्राफ से ही रिलेटे होते हैं बस हमें इस को पढ़ना रहते हैं अर आंसर देने रहते हैं चलिए सब्सक्राएं मार्क करें हमारी परस्ट टिप की हमारी परस्ट क्या है कि हमारे फस्सी च्याइब आपको एक्जाम में है लिखें आप पैस्स को बूर जाए आप सबसे पहले जाए उसके फोर्ष इशंड पर जितने का निवी कोश्टन दिया पहले सारे कोश्टन्स पढ़िए तो मारे फस्सी पढ़ने से आप क्या फाइदा होगा क्वोशिजन से पढ़ने से जब आप क्वोशन पढ़ेंगे तो हमें एक आईडिया लगएगा कि पैसेज में किस बारे में बात की जा रही है तो उसे में पैसेज इजी हो जाएगा पढ़ना उसके बात दूसरा काम आप ये किजिए कि पैसेज जो कोश्चन है उससे की वर्स नोट की थे हैं की वर्स का मतलब क्या है जैसे मांगी चाहिए हमें को हमारे में एक कोश्चन दिया है रहा है विलॉंग तू विच कमेटी हमें यह कोश्चन दिया है कि हमने कोश्चन पड़ा हमें कोश्चन मिला रम्मन विलॉंग सुभिच कमेटी तो आप क्या कीजिए कोई भी की वर्स जो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं मालीजे मुझे लगा विलॉंग्स तो मैंने यहां पर एक वर्ड ले लिया विलॉंग् अब अब एक विलॉंग्स नोट कर लिया अब ऐसा नहीं कि आपको पढ़ना नहीं है इसके बाद आपको पढ़ना तो हमारा तीसरा टिप क्या है हमारी पैसेज जब आप इना से कीवर्ड नोट कर चुके होंगे फिर अब जब हम पैसेज पढ़ेंगे तो हमारे दिमाग मे यह कीवर्ड इस्टोर हो जाएंगे तो जहां भी हमें यह कीवर्ड दिखेंगे हम वहीं पर रुख जाएंगे या फिर जब हम किसी चीज को ढूलते हुए पढ़ते हैं तो आम उसमें जाता खाते हैं तो जैसे ही आपको बिलॉंग्स दिखा किस पैसेज में हमारी जब को सब्सक्राइब में ब्रॉंग्स दिखा आपको ब्रॉंग्स दिखा बहीं रुख जाएंगे फिर आप अपने कोर्शन पर जाएंगे आपको आपका आंसर मिल जाएगो और आप इमीडियेटली उसको ठिक कर दिए इससे की क्या हुआ इससे आपको दो फाइदे होगा पहला पैसेश पढ़ने के साथ साथ आपके कोर्शन पर आंसर भी देते जा रहा है नहीं तो जनरली क्या होता है अगर हम पैसेश पहले पूरा पढ़ लेते हैं तो हम कोर्शन पर जाते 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 उसको भूल जाते हैं या पर हमने उपर का पहला पहला पढ़ लिया हम दूसरे पहले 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 की कुछ बाते बूल लाएं ऐसे क्या हुआ आप कुछ भूलेंगे नहीं और आप सही एकुरेट आंसर रखा के आएंगे